नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देवघर त्रिकुट रोपवे हादसे में तीन की मौत, बत्तीस लोग बचाए गए, पंद्रह अब भी फंसे हैं। देवघर में त्रिकुट पहाड़ पर हुए रोपवे हादसे के बाद बचाव कार्य के दौरान सोमवार को एक और पर्यटक की मौत हो गई है। रविवार को दो महिलाओं की मौत हुई थी। सोमवार सुबह से शुरू किए गए रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद बत्तीस पर्यटकों को रोपवे पर फंसी ट्रॉली से निकाला गया। बता दें, देर शाम तक पंद्रह और पर्यटक चार ट्रॉलियों में फंसे थे। अब उन्हें मंगलवार को निकाला जाएगा। रात में इनके लिए भोजन पानी की व्यवस्था की गई। रविवार शाम पाँच बजे हुए हादसे के बाद छब्बीस ट्रॉलियां रोपवे पर फंस गई थी। अंधेरा होने के कारण बचाव कार्य सोमवार की सुबह से शुरू किया गया। Jharkhand में 10 दिनों में दो सौ उनासी आदिवासी युवक युवतियों को मिला रोजगार। Jharkhand के अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति परिवार से आने वाले बेटे बेटियों को गरीबी के कुचक्र से बाहर निकालकर आधुनिक प्रशिक्षण देकर सुरक्षित रोजगार देने के लिए राज्य सरकार के मार्गदर्शन में कल्याण गुरुकुल नए आयाम गढ़ रहा है। बता दें, एक अप्रैल से ग्यारह अप्रैल 2022 के बीच दो सौ उनासी युवकों को कल्याण गुरुकुल द्वारा प्रशिक्षण के बाद रोजगार उपलब्ध कराया गया। इनमें एक सौ इक्यावन युवकों को कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग एवं एक सौ अट्ठाईस युवतियों को सिलाई मशीन ऑपरेटर के पद पर नियुक्ति पत्र दिया गया। पद्म भूषण कड़िया मुंडा बीमार, मेडिका हॉस्पिटल में भर्ती। Jharkhand के खूंटी से आठ बार सांसद रहे पद्म भूषण कड़िया मुंडा बीमार हो गए हैं। श्री मुंडा को इलाज के लिए Ranchi के मेडिका हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। उन्हें नमोनिया की शिकायत है। मेडिका हॉस्पिटल में डॉक्टर विजय कुमार मिश्रा के नेतृत्व में इलाज चल रहा है। पद्म भूषण कड़िया मुंडा से मिलने हॉस्पिटल पहुंचे केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने उनके जल्द स्वास्थ्य लाभ की कामना की। कहा कि मेरे अभिभावक खूंटी के पूर्व सांसद एवं लोकसभा के पूर्व उपाध्यक्ष पद्म भूषण कड़िया मुंडा का अचानक तबीयत खराब हो गया। कोडरमा में दो पक्षों के बीच विवाद, पुलिस कर रही कैंप। कोडरमा थाना क्षेत्र के जलवाबाद में रविवार को रामनवमी जुलूस के दौरान एक पक्ष द्वारा व्यवधान उत्पन्न करने के मामले में सोमवार को तूल पकड़ लिया। इस घटना के विरोध में सोमवार को दूसरे पक्ष के लोग कार्रवाई की मांग को लेकर पुलिस प्रशासन के पास जा रहे थे। इसी दौरान असामाजिक तत्वों ने एक पक्ष की दो तीन दुकानों में हल्की तोड़फोड़ कर दी। इस मामले के बाद कोडरमा बाजार में स्थिति तनावपूर्ण हो गई। बाजार की सभी दुकानें एक एक कर बंद हो गई। देवघर रोपवे हादसा, राज्यपाल ने जताया दुख। राज्यपाल रमेश बैस ने देवघर के त्रिकूट पर्वत पर बने रोपवे हादसा अत्यंत दुखद एवं पीड़ादायक बताया। साथ ही मृतकों के परिजनों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करते हुए घायलों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की है। घटना के संबंध में बताया गया कि हेलीकॉप्टर से एयरलिफ्ट किया जा रहा था। इसी बीच एक व्यक्ति भी गिर गया। जमीन पर गिरते ही व्यक्ति अचेत हो गया और कुछ देर में ही उसने दम तोड़ दिया। बता दें कि भारतीय वायुसेना के दो हेलीकॉप्टर इस बचाव कार्य में जुटे हुए हैं।
Jharkhand के प्राइवेट स्कूलों की मनमानी पर नकेल। निजी स्कूलों की मनमानी पर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि वे लोग राज्य सरकार के नियंत्रण से बाहर हैं। कोरोना के पूर्व जब उनकी सरकार ने नियम बनाया कि प्राइवेट स्कूलों को हर साल सिर्फ ट्यूशन फीस लेनी है, नामांकन शुल्क नहीं, इस पर सभी निजी स्कूल एकजुट होकर सुप्रीम कोर्ट चले गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के निर्णय के खिलाफ फैसला दिया था। बावजूद सरकार ने हाल के दिनों में बोकारो के दो निजी स्कूलों के खिलाफ जांच कराई है। साथ ही निजी स्कूलों पर शिकंजा कसने के लिए सरकार बहुत जल्द नियमावली भी तैयार कर रही है। गैर अनुसूचित जिलों में सरकार आठ सप्ताह में पूरा करे नियुक्ति। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में राज्य के ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में सुनवाई हुई। अदालत ने ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में सभी विषयों के शिक्षकों की नियुक्ति करने का आदेश दिया। अदालत ने कहा कि जिन जिलों में शिक्षकों की नियुक्ति की अनुशंसा कर दी गई है, उनकी नियुक्ति की जाए। वहीं जिन जिलों में परिणाम अब तक प्रकाशित नहीं किया गया है, उनका परिणाम जारी कर आठ सप्ताह में नियुक्ति प्रक्रिया पूरी कर ली जाए। रोपवे हादसे में एक करोड़ मुआवजा दे हेमंत सोरेन, रघुवर दास। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि Jharkhand की निकम्मी और निष्क्रिय सरकार के कारण देवघर में पिछले 22 घंटे से यात्री रोपवे में हवा में लटके हुए हैं। राज्य सरकार का कोई भी प्रतिनिधि सोमवार सुबह तक घटनास्थल पर नहीं पहुंचा, न तो आपदा मंत्री और न ही पर्यटन मंत्री जो इसी क्षेत्र से आते हैं एवं कल देवघर में ही थे। इससे यह दिखता है कि घटना को लेकर हेमंत सरकार कितनी गंभीर है। मंत्री जगरनाथ महतो के भाई को जमानत। Jharkhand हाईकोर्ट ने सोमवार को संतोष पांडे हत्याकांड मामले में शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के भाई बैजनाथ महतो को जमानत दे दी है। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय और जस्टिस राजेश कुमार की अदालत ने उन्हें जमानत की सुविधा प्रदान की। बता दें, निचली अदालत ने बैजनाथ महतो सहित अन्य को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है, जिसके खिलाफ उनकी ओर से हाईकोर्ट में अपील दाखिल करते हुए जमानत की मांग की गई थी। बेटियाँ शिक्षित होगी तो सामाजिक बुराइयाँ समाप्त हो जाएगी, राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि बेटियाँ शिक्षा के प्रति जागरूक है और काफ़ी अच्छा भी कर रही है। एक बेटी पढ़ती है तो पूरे परिवार व समाज को शिक्षित करती है। अगर समाज शिक्षित हो जाएगा तो बाल विवाह, दहेज प्रथा जैसी सामाजिक बुराइयाँ अपने आप ही समाप्त हो जाएंगी। राज्यपाल Jharkhand राय विश्वविद्यालय के तृतीय दीक्षांत समारोह में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि विद्यार्थियों पर एक बड़ी सामाजिक जिम्मेदारी भी है कि उनको सामाजिक मुद्दों को विवेकपूर्ण तरीके से देखने की जरूरत है। लैंड रोवर और मर्सिडीज की सवारी करेंगे सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सुरक्षा में बारह नई गाड़ियों की खरीद की गई है। सीएम कारकेट के लिए अठारह नई गाड़ियों को शामिल किया जाना है। इस खरीद के लिए दस करोड़ की राशि की स्वीकृति दी जा चुकी है। इनमें से बारह गाड़ियों की डिलीवरी दे दी गई है। पुलिस मुख्यालय ने मुख्यमंत्री के सुरक्षा मानकों को देखते हुए सीएम कारकेट की गाड़ियों को बदलने का फैसला लिया है।
लोहरदगा रहा बंद, इंटरनेट बंद होने से बैंक भी बंद रही। लोहरदगा के हिरही भोक्ता बगीचा श्री रामनवमी शोभा यात्रा और मेले में हुई हिंसा, आगजनी की घटना के बाद सोमवार को लोहरदगा शहर पूरे तरह बंद रहा। भरत मिलाप शोभा यात्रा और चैती दुर्गा विसर्जन शोभा यात्रा समेत सभी तरह के धार्मिक अनुष्ठान के लिए दिए गए आदेश को प्रशासन ने तत्काल प्रभाव से वापस ले लिया। इस आदेश के खिलाफ जिले भर के लोगों ने अपने अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान और दुकानें बंद रखी। रोपवे दुर्घटना की जांच कराएगी सरकार। Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री बन्ना गुप्ता ने देवघर में त्रिकुट पहाड़ पर रोपवे दुर्घटना पर चिंता जताई है। उन्होंने एक बयान जारी करते हुए कहा कि देवघर रोपवे दुर्घटना की जांच कराई जाएगी। यह समय राजनीति का नहीं बल्कि पीड़ितों को सहायता पहुंचाने का है। राज्य सरकार, केंद्र सरकार, इंडियन आर्मी व इंडियन एयरफोर्स के माध्यम से रेस्क्यू अभियान चला रही है। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार की प्राथमिकता लोगों की जान बचाने की है। रेस्क्यू अभियान में एनडीआरएफ को भी लगाया गया है। जिला जज पद पर सीधी भर्ती 18 तक आवेदन। सूबे में 22 जिला जजों की बार से सीधी भर्ती होगी। हाईकोर्ट ने इसके लिए 18 अप्रैल तक आवेदन मांगा है। आवेदन Jharkhand हाईकोर्ट की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आवेदन ऑनलाइन जमा होगा। जिला जज के पद पर सीधी भर्ती के विज्ञापन के बाद सिविल कोर्ट Ranchi के अधिवक्ता आवेदन कर रहे हैं। जिला बार एसोसिएशन के महासचिव संजय कुमार विद्रोही ने बताया कि अब तक 110 से अधिक योग्य अधिवक्ताओं को अनुभव प्रमाण पत्र निर्गत किया गया है। नई खेल नीति और होल्डिंग टैक्स पर लग सकती है मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक Jharkhand मंत्रालय में बुधवार शाम पाँच बजे होगी। यह जानकारी मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से दी गई है। बैठक में नई खेल नीति पर मुहर लगने की उम्मीद है। पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग ने इसका ड्रामा तैयार कर लिया है। विभागीय मंत्री ने इसे अनुमोदित कर दिया है। ऊर्जा संरक्षण जागरूकता अभियान 30 तक चलेगा। अभी देश में पेट्रोलियम उत्पादों की जितनी खपत है, उसकी तुलना में 20 फीसदी से कम संरक्षित किया जा रहा है। पेट्रोलियम उत्पादों को इस्तेमाल से लोगों के काम आसान हुए हैं, लेकिन इन्हें संरक्षित करने की भी जरूरत है। यह बातें सोमवार को राज्य के खाद्य, जन वितरण और उपभोक्ता मामले के अपर सचिव सतीश चंद्र चौधरी ने स्टेशन रोड स्थित एक निजी होटल में Jharkhand ऑयल इंडस्ट्री द्वारा आयोजित सक्षम 2022 कार्यक्रम के दौरान कही। इसके अलावा उन्होंने सभी डीलर्स को कार्यक्रम को सफल करने के लिए ऊर्जा संरक्षण व जागरूकता कार्यक्रम आयोजित करने को कहा।
Jharkhand में इकतीस सौ उन्नीस शिक्षक भर्ती जल्द। Jharkhand में चार साल बाद फिर शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। राज्य के 510 प्लस टू विद्यालयों में इकतीस सौ उन्नीस शिक्षकों की नियुक्ति होगी। विभागीय स्तर पर रोस्टर क्लियर कर लिया गया है और प्रस्ताव कार्मिक विभाग को भेजा गया है। कार्मिक से रोस्टर क्लियर होने के बाद अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। परीक्षा प्रक्रिया में वही अभ्यर्थी शामिल हो सकेंगे जो Jharkhand से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में पास होंगे। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए यह प्रावधान शिथिल है। चुनाव प्रचार में दो गाड़ियों का ही इस्तेमाल कर सकेंगे मुखिया प्रत्याशी। राज्य निर्वाचन आयोग ने Jharkhand में पंचायत चुनाव के दौरान चुनाव प्रचार के लिए प्रत्याशियों द्वारा वाहनों के उपयोग में लाने के लिए संख्या निर्धारित की है। इसके तहत जिला परिषद सदस्य के उम्मीदवार अधिकतम चार वाहनों का उपयोग कर सकते हैं। वहीं पंचायत समिति सदस्य एवं मुखिया के उम्मीदवार अधिकतम दो वाहनों का ही प्रयोग कर सकेंगे, जबकि ग्राम पंचायत सदस्य को एक भी वाहन चुनाव प्रचार के लिए उपयोग में नहीं ला सकते हैं। धन्यवाद।